हेलो, नमस्कार, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम indiantechnicalfarming है। और आज मैं आपके लिए खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि मिर्च की नर्सरी तैयार करते समय कौन-कौन सी सावधानी रखें जिससे कि बीज का अंकुरण 100% तक हो, जिससे कि हमें कम खर्च व कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा फसल की पैदावार प्राप्त हो, जिससे कि हमें एक अच्छी इनकम प्राप्त हो। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि खेती से जुड़ी आपकी सभी जानकारी प्राप्त हो। अगर आप चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि अन्य किसानों को खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मिर्च की नर्सरी, मैंने यह मिर्च की नर्सरी एक फरवरी को लगाई थी और आज एक महीने के बाद आज आप इस मिर्च की नर्सरी को देख सकते हो। मिर्च की नर्सरी की तैयारी के बाद हम मिर्च की नर्सरी की तैयारी करते हैं। सबसे पहले हम मिर्च की नर्सरी तैयार करने के लिए एक क्यारी का चुनाव करते हैं। मैंने यहाँ दस बाई दस की नर्सरी का चुनाव किया है। इसके बाद हम इस क्यारी की तीन से चार बार कसी की सहायता से अच्छी तरह से जुताई कर दे, जिससे कि क्यारी की जुताई अच्छी तरह से हो जाए। गोबर की खाद, इसके बाद दस से पंद्रह टोकरी या तसले गोबर की खाद डालकर इसकी अच्छी तरह से जुताई कसी की सहायता से कर दे। फिर आप हाथ की सहायता से मिट्टी को अच्छी तरह से गोबर की खाद में मिलाकर ज़मीन को समतल कर दे, जिससे कि क्यारी सही तरीके से समतल हो जाए। रासायनिक खाद, अगर आप रासायनिक खाद का इस्तेमाल करते हो तो इसमें 500 से 600 ग्राम डीएपी और 300 ग्राम पोटास को अच्छी तरह से मिट्टी में मिलाकर क्यारी को समतल कर दे। खाद व मिट्टी को अच्छी तरह से मिलाकर मिट्टी को समतल करना है। अब हम खेत की क्यारी को अच्छी तरह से समतल कर देते हैं। एक अंकड़, अगर हम एक अंकड़ मिर्च की पौध तैयार करते हैं तो 80 से 100 ग्राम बीज एक अंकड़ के लिए पर्याप्त रहता है। एक अंकड़ के लिए हमें 10 से बारह हज़ार पौध की जरूरत होती है, जो कि 80 से 100 ग्राम बीज में हमें प्राप्त हो जाती है। 10 ग्राम, अगर हम 10 ग्राम बीज का इस्तेमाल करते हैं तो 10 ग्राम बीज की कीमत बाज़ार में मुख्यतः 300 से 400 रुपये तक होती है, क्योंकि मिर्च का बीज बहुत ही महंगा होता है। मिर्च का बीज बहुत ही महंगा होता है। बाज़ार में मुख्यतः देसी व हाइब्रिड किस्में उपलब्ध होती है। हाइब्रिड में विराट, मिन्नम, राशि, विराट, क्रांति और अन्य बहुत सी वैरायटियों का बीज उपलब्ध होता है। बीज का चुनाव, सबसे पहले हम बीज का चुनाव करते हैं। सबसे पहले हम एक ऐसे बीज का चुनाव करते हैं जिसके बाज़ार में बहुत ज़्यादा मांग, जिसके फल लंबे व चमकीले हो और उस वैरायटी में कोई बीमारी नहीं होती हो, जैसे फंगस, और वह वैरायटी बारह महीने तक ज़बरदस्त फल देती हो, जिससे कि हमें कम खर्च में ज़्यादा से ज़्यादा इनकम प्राप्त हो। इसके बाद हम बीज का उपचार करते हैं और फिर जिसे हम एफ I R भी कहते हैं, सबसे पहले हम फंगिसाइड, फिर इंसेक्टिसाइड और फिर राइजोबियम के घोल से उपचारित करते हैं। हम बीज को फंगिसाइड व इंसेक्टिसाइड से उपचार करते हैं। फंगिसाइड व इंसेक्टिसाइड फंगस व इंसेक्ट की बीमारियों की रोकथाम के लिए किया जाता है। राइजोबियम कल्चर का उपयोग फसल की अंकुरण की क्षमता बढ़ाने के लिए और पैदावार में वृद्धि के लिए उपयोग किया जाता है। इसमें हम एग्जेक्टोबैक्टर राइजोबियम पीएसबी के घोल से उपचार कर सकते हैं, जिससे कि बीज का अंकुरण लगभग 100% तक हो जाता है। इसके बाद हम मिर्च की बीज की बुआई कर सकते हैं। इसके बाद हम मिर्च के बीज की बुआई कर सकते हैं। यह हम बिजाई व छिड़काव विधि से कर सकते हैं। अगर आप छिड़काव विधि से बुआई करते हैं तो सबसे पहले आप मिर्च के बीज को अच्छी तरह से छिड़काव कर दें। अब इसके ऊपर आप हल्की सी परत गोबर की खाद, ब्लू या दोमट मिट्टी की इसके ऊपर चढ़ा दे, जिससे कि मिर्च के बीज ज़मीन के ऊपर दिखाई न दे। अब आप इस क्यारी की अच्छी तरह से सिंचाई कर दे। अगर आप खरपतवार की रोकथाम करना चाहते हो तो पेंडामेलिथियान तीस परसेंट इसी का आप इसके ऊपर छिड़काव कर दें, जिससे कि खरपतवार नहीं उगेंगे। अब आप सुबह या शाम के समय इसकी हल्की हल्की सिंचाई रोज़ाना करनी है। सिंचाई करते समय अगर आप पानी में एजोटोबैक्टर, वेस्ट डिकम्पोजर, राइजोबियम, पीएसपी के घोल को पानी में मिलाकर सिंचाई करते हैं तो इसमें आपकी मिट्टी अच्छी व बीज का अंकुरण सौ प्रतिशत हो, हो जाएगा। रोज़ाना सुबह व शाम के समय इसकी हल्की सिंचाई करें। आठ से दस दिन बाद बीज का जर्मिनेशन लगभग सौ प्रतिशत हो जाएगा। अब आप सुबह व शाम को हल्की सिंचाई रोज़ाना करें। अगर आप मिर्च की पौध की हाइट बढ़ाना चाहते हो तो आप एनपीके या फिर डीएपी 200 ग्राम 100 ग्राम पोटास का अच्छी तरह से घोल मिलाकर उसमें पानी की सहायता से उसकी सिंचाई कर दे। ऐसा आप एक दिन के अंतराल कर सकते हैं। इससे पौधे की हाइट बढ़ जाएगी। अगर इसमें खरपतवार उग जाए तो आप खरपतवारों को उसको हाथ की सहायता से निकाल सकते हो। 20 से 30 दिन के बाद अब आपकी पौध ट्रांसप्लांट करने के लायक हो जाएगी। अब ये आपकी मिर्च की पौध तैयार हो गई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर व चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर करें व अन्य किसान भाइयों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।